है तो वेरी वरी गुरिवरी तो आल अप यू आगे हैं अजित मैता से फिर से आपके लिए करन्ध फ्रस के महा संदभ को लेकर यह करन्ध अफ्रस घ्यर महा संगोर में से आप थो ने की मोठी को चुड़ा ले ना उन उन मोतियों को मैं चुरा के लाया हूं जिसके करण आपका सेलेक्शन हंडेट परसेंट होगा डियर अभी जितने भी जामनेशन हो रहे हैं और मैंने जो पिछले सेशन में करेंट अफर्स लिया था उनमें ऐसा दिखा गया है कि 95% करेंट अफर्स आपको लग रहे हैं डिफर की कर रहे हो आप डिफर्स के लिए सीडियस कर रहे हो सी एप कर रहे हो एंटीपी से रेमिले की जामनेशन दे रहे हो एंपीस की दे रहे हो और पैंट इग्जामनेशन दे रहे हैं तो आने वाले सालों में 2021 में एक्जामनेशन होंगे यह काफी महत्तून आपके लिए कर देख रहा हो को कि examination में current reference के scope का पर रहे हैं डियर्स तो looking to that हम current reference के important collections को ले के आया हैं डियर्स और एक तारीक से डियर्स जस्क आपके मई से मई current reference के भी शुरुवात होगी डियर्स ओके तो don't miss the session just आप लोग अभी subscribe करते चलो पटापट आप telegram apps पे मुझे search कर सकते हो बात कर सकते हो अपनी queries को डाल सकते हो और time to time year आपको pdf भी मिल जाये करेगी telegram apps पे डियर्स एमिनेट एजुकेटिव यह हमारा telegram apps है आप फटाफट जितने लोग session को देख रहे हो आप फटाफट इसको communicate करो और अपनी process या अपनी जो इसको इसमें पूट करो मारा process कैसे होगा डियर्स आप मेरे पस कैसे पूच होगे निर्मला सितारवन रिप्रेजेंटेट इंडिया अट फॉस्ट जी ट्वेंटी फिनैंस मिनिस्टर एंड सेंटल बैंक गौवर्नर मीटिंग ऑप टू-021 तो दो हजार इकीस की पहली फिनैंस मिनिस्टर और जो सेंटल बैंक मेंस जो मैक्सिमम कंट्रियों के जो सेंटल मैंक होते हैं जैसे अपने भारत का अर्बिया है उनके गवर्नर की मिटिंग को रिप्रेजेंट किया है किसने निर्मला सितारवन में इस को मिला कर यह जी ट्वेंटी की जो मिटिंग होनी है और जी ट्वेंटी की मिटिंग होनी है की इससे पहले आपके निर्मला सिता रहान जो कि आपके फिनेंस में स्ट्रिंग हमें पर इन सामिल है और इनका जो केंद्रिय बैंक होता है या सेंट्रल बैंक होता है इनके गवर्नर की मिटिंग को रिप्रजेंट किया है किसने निर्मला सितारवन अब देख सकते हो निर्मला सितारवन में 2021 की पहली G20 बिट मंत्रियों और सेंटरल बैंक गवर्नेर्स बैठेक में भारत का पर्तेनिजित किया है है 2021 में G20 के लिए कौन सा देख 2020 को रप्रेजेंट करेगा या कौन सा चेयर G20 गों से जीट एकटीज़ को शेयर करने वाला है इसके जानकारी हम लों ले ओके एंसर होगा इतली तो अभी जो जो G20 होनी है जो की 2021 में होगा वो इतली में होगा दियर वह मैं पैताता चलू दियर यह जी ट्वेंटी की सेक्टिंट सोलह सोलह हमी सम्मीट है दियर ओके पाइंड यूनियन मिनिस्टर ओफ फिनांस और कॉर्परेट अफेर्स निर्मला सितरम पाइंड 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 प्रस्टीं फिनांस मिनिस्टर अज चैनल बैंक गवर्नर्स मिटिंग अंडर इटालियन प्रेसिटेंशी ऑन फ्रेसिक्स-2-0-2-1 बिट्यालियन प्रेसिटेंशी के रस्पेक्ट में यह 2-0-2-1 जो 26 फेरवरी उन्होंने मिटिंग को अटें प्रेसिटेंग होनी है 2-0-2-1 में डियर किसी लेक्टर में G20 के डिस्कुशन कर दूंगा आपको डियर और यह जो 16th मिटिंग्स और गुरूप 20 सिदूल टू टॉप प्लेस इन रोम इतली और 32 31st October 2021 तो यहां से कितने कुशन स्लाइट से बंते दियर कि G20 की ओवर से इंड या िडिश्यवेट्य मिनिस्टर और गुवर्नेट्स या फिनेंशन मिस्टर और फमसी वी जी गवर्ट गववननर ऑफ सेंट रम बैंक मीटिंग की मिटिनग जो हुई है यह मैं भारत क्यों जो 되면 तो आपको दिख रहें स्क्रीन पहें आपको बिच मंतरी है तो इस्क्रीन होनी और कहां से होगी दियर तो रोम इटली में होगी दियर ओके इतने जानकार्या आपको रखने चाहिए और डेट प्याद रखने दियर ये थर्टी टू थर्टी फ़र्स्ट अप्टूवर को ये मिटिंग होनी है करेक्ट वेरी वेरी इंपोर्टेंट विच दे इस और अब पुछा जाता है कि प्रोटीन क्या है तो प्रोटीन एक और यू कन से माक्रो नुट्रिट इस और अप्रोटीन क्या है तो प्रोटीन एक और यू यू कैंसे माक्रो नुट्रिएंट एडियर ओके ये बॉडि के लिए काफी इंपोर्टेंट होता है तो आप सब्सक्राइब को यह जानना चाहिए कि यह प्रोटीन माक्रो नुट्रिट होता है अगर आप देखो हुझे प्रोटीन क्या डाइजेशन से बॉडि की किस यूके जरुट क्या बात करो तो मैक्समों परोटीन मिलता है बटेंच को यह उपने की जरुट की किसे करते हैं तो बंशय करते हैं तो किसे गते किसे करते हैं डाल से करते है डाल से करते हैं इस दर्वत की पूरूज़?" 27 2020, the 2021 marks the second year for this nutritional awareness milestone in India by right to protein, it means, पिछले दो सालों से, ये second year ये मतलब last year, last year ये किया गया था, right to protein को launch किया गया था, the theme of 2021 was, ये इस, powering with the plant protein, okay, powering with the plant protein, ये कापे इंपोर्टें आप्पी लेड है, क्योंकि ये पिछले साल से ये मनाया जा रहा, last year से, तो 27th February, February 2020, will be declare as the protein day, okay, इतने information आपको रखनी चाहिए, clear, हाँ, जी हाँ, information should be, आपके पास information होना चाहिए, examination point of view से, okay, कि protein day कब मराया जाता है, protein की किदर होती है, और ये theme क्या है, ये सारी बातों को आप बुजा रहना चाहिए, ताकि examination में आप भी अच्छा कर सको, और questions ना चुटे हो, theme को याल रहती है, ये theme क्या है, powerings with plant proteins, okay, और ये last year, means 2000, you can say, 19 से ये मनाया जा रहा है, okay, surely, in, sorry, 27 से मनाया जा रहा है, in India, the national science thing is observed every year on, भारत में हर सा लास्ट ये विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है, 27 फरवरी, 26 फरवरी, 25 फरवरी, आप answer करें, I am waiting for your answers, here is 28 फरवरी, the national science day is celebrated on 28 फरवरी each year in India to spread the message about the importance of science in the daily life of the people, ये किस लिए मनाया जाता है, विज्ञान की जो महत्व है आपके जाइनिक जीवन में, उसको उसका विस्तार करने के लिए, उसको जंगत तक पहुंचाने के लिए, ये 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 मनाया जाता है, 28 फरवरी, national science day के रूप में इंडिया वाले मनाते है, अगर बात करूं को theme क्या idea to commemorate the discovery of Raman effects, तो जो Raman effects ने जो discovery किया था, उसके discovery को ये Raman effect के परवाव को हम लोगो याद करने के लिए भी मनाते हैं, उनको salutes करने के लिए मनाते हैं, क्योंकि आजी के दिन, 28 फरवरी, 1928 को Raman effect को पूरी दुनिया के सामने रखा था, और ये Indian physicist थे, ये Indian scientist थे, जो कि physics के जाता थे, और Dr. C.P. Raman ने Raman effect को पूरी दुनिया को दिया था, और इसके लिए ने Nobel Prize भी मिली है, और इनको Nobel Prize मिला है in physics, 1930 में, for its contribution in the world, the Raman effect, और रमन परवाव जिसे कहते हैं, तो ये इनका important contribution रहा है वोल्ड के लिए, और ये India, India के थे, इसलिए इंडिया वाले, इनके इस दिन, इस दिन इनको पूरी दुनिया को Raman effect परभाव को दिया, इसी दिन को आम लोगो National Science Day के रुप में, पूरी दुनिया में मनाया जाता है, और भारत में मनाया जाता है, युकेंसे, इंडिया में मनाया जाता है, ओके, चले, what is the theme of the 2010 national science day, अबजया, आदी आजिए चले को है, science for the people and people for the science, human in science, science and technology for the sustainable future, future of SDI impact on educational skill and work, अभि आपने देख़ ए है, एसा करोगे, तो feature of STI is impact on educational skill and work, okay? Now, the G20 summit, जो 2021 की अभी मैंने चर्चा क्या, will be which additions of the annual summit? अभी आपने देखा हो, कि जो G20 summits होगी, जो आप देख रहे होगी है, 32 31st October, October 2021 को होनी है, ये कौन सा, मिन्स राइक में है, कौन सा period है, आप बता सकते हो, कि कौन सा addition है, तो addition होगा डियर, ये 16th addition से, और ये आपको बता है, अभी जो से मैंने चर्चा किया है, रोम और इटली की जिम्बारी है, कि इस बार G20 summit को ये कड़ा ले, और G20 में 19 country plus 1 European nation है डियर, ओके, चल्ड़ा, बहरत में किस बैंक ने हाली में जे पी मॉर्गन के साथ, ये अधारित बैंक की ब्लोकचें टेखनीक लिक पर लाइब होने के लिए करार किया है, कापी इंपोर्टेंट है ये एलसर होगा State Bank of India, उके, उस यूस बेस्ट बैंक तो स्प्रेट अब ऑवर्सीस ट्रंडेक्शन्स, जो वेश्विक संचरन हो रहा है, वेश्विक परिशरन हो रहा है गुद्राओं का, उसके लिए इस टाइब किया है इस की बेस्ट बैंक ने इसके साथ तो इंडिया के SBI के साथ और इसके वज़े से SBI has become the first bank in India to go live on the blockchain-based payment network of J.P.Morgans. The tie-up will reduces the transaction cost. इस tie-up के करें जो transaction cost and the time taken by a SBI consumer for overseas payment. तो बिएसों में जो पैसा भेजते हो हो, जो बिएसों में जो पैसा आता है, इनकी जो transactions, transactions की जो time होती है, वो decrease होगा और time के वेज़े से cost decrease होगा. क्योंकि time plus service यह क्या कहलाता है, यह cost कहलाता है. You know very well कि bank जो आपको banking की जो सुदा है, वो एक service sector की सुदा होती है, जिन में time का important होता है, आपको time लगेगी तो cost लगेगी, transaction लगेगी तो cost लगेगी ती है, तो US-based आपने State Bank of India ने यह tie-up करा है, very good. यूशुप पठान has announced his retirement from all format of cricket. He represented which team in the domestic cricket, Balodra, Karnataka, Gujarat and Madh Pradesh. यूशुप पठान ने cricket के समी पावोगों से सन्यास लेने की घोशना की है, उन्होंने घरिलो क्रिकेट में किस team का परतेजित तो क्या, Balodra, Karnataka, Gujarat and Madh Pradesh, answer होगा, Balodra. अब देखरो हो, यूशुप पठान, यूशुप पठान ने फॉर्मर इंडियन अल-rounder, has announced his retirement from all format of cricket. यूशुप वो इस अलडर बदर ऑफ फॉर्मर इंडियन क्रिकेटर, इर्फान पठान के ये अलडर बदर हैं, he played a 57 ODI and 22 T20 match for Indian between 2007 और 2012 के बीच में इनों ने इतनी matches खेला हैं. ये 38-38-year-olds, part of the Indian team, जब 2007 T20 World Cup इंडिया जीती थी, तो इंडिया के ये पार्ट थे, तो 2007 में जो इंडिया World Cup जीती थी, वो इंडिया टीम के पार्ट थे, और सेम भी जब 2011 में ODI, जो इंडिया ने वोल्ड कुप जीता था, ODI World Cup तोस्ट में भी ये पार्टिसिपेट थे, युशुप ने 810 रन बनाया है, वोन डे इंटरनेशनल में, और इनोंने 236 T21 में रन बनाया है, पूर इंडिया, इनोंने 46 बेकट को पिकप्स किया है, अपने पूरे जेवन में वो बलोदरा के लिए खेलते हैं रहे हैं, इंडिया सोशल एक्टिविस्ट अजनी भारतवाज वस ओनर्ड विट एन एंटी करक्शन एबॉर्ट बाइशनली भारतवाज को किस राष्ट द्वारा वस्ट्रचार बिलोदी पुरुषकार से सम्मानित किया गया था, यूएस, यूके, फ्रेस और करना, एंसर करों किया था, इस यूएस, तो भारतवी समाजी कारकर्टा अजनी भारतवाज को यूएस के द्वारा राष्टी परस्ट अचार बिलोदी पुरुषकार से सम्मानित किया, यह है अजनी भारतवाज, The United States on February 23, 2002, honored the Indian social activist, अजनी भारतवाज, with the International Anti-Corrections Campaigns Award. The honor was conferred upon 20 individuals in total for their dedication toward the combating corruption. जो corruption से fight करने के लिए, इनके जो विचार से रहे हैं, इनकी जो plannings रही हैं, इनके लिए United States ने इनको यह दिया था, तरह आपको पता होगे दिया, United States. Next, The Financial Action Task Force on February 25, 2002, retained the Pakistan on its grey list, तिल भाएं, अभी देखा कि पाकिस्तान की जो गतिमिदिया चल नहीं है, वो जिस तरह से terror activity को बढ़ावा दे रहा है, ऐसे पूर दुनिया में वालत अलग पढ़ रहें, और यह जो Financial Action Task Force है, इनको एक साल से grey list में डाले हुए, तो फिर से इनकी म है, यह पूछा जा रहा है कि इनको grey list में कब तक रखा गया है, grey list में कब तक इनकी सीवाव को बढ़ा दिया जा है, तो तो तिल जून 2020 तक पकिस्तान को अभी भी grey list में ही रखा है, इसने Financial Action Task Force में, काप इंपोर्टेंट है, आप Financial Action Task Force on February 2021, रेटें पाकिस्तान in its grey list तिल जून 2021, after concluding that the nations had failed to address its tragically important deficiencies to fully implement the 27-point action plan that the global backlogs had drawn for the nation. इनको 27 मुद्दों पर कायर करने के लिए, work करने के लिए और action करने के लिए कहा गया था, जो कि इनों नहीं किया, इनको जो है, मिस्पाकिस्तान को फिर से grey list में ही रखा गया है, कब तक जून 2021 तर, The Financial Action Task Force के बारे में जानते लिए, also known by its French name, Groupies des Actions Finances, इनका French नम यह है, Okay, is an intergovernmental organization founded in 1800 and 89 on the initiative of the G7s to develop policies to combat especially money laundering in 2001, its mandate was expanded to include terrorism financings, तो इनकी जो है, कि किस तरह से money laundering को रुका जाए, इसके लिए इसके स्थापना के गई थी, अब इनका support जो है, कि यह जो terror funding हो रही है, यह terrorism को जो finance किया जा रहा है, उस पे भी लगाम लगाने के बात के लिए, यह काम कर रहा है, इनकी headquarter है, Paris France, इनकी headquarter के लिए है Paris France, और president है Marcus Blair, और it was found जैसा मैंने भी कहा है, 1989 में, परपस क्या है, compact money laundering and terrorism financing, how many members country, there are 39 member country in this task force, तो यहाद आखिए कर टास्क पोर्स की जो headquarter है, वो Paris है, और Paris लिए France में है, president है Marcus Blair, चुकि यह काफी जोलन्त मुद्दा है, और यह active, अभी active purpose है, तो AF, OK, आप, you can say, active काफी मुद्दा है, तो इससे question-pushie darling की possibilities काफी जादा है, Thank you, thank you to watch me, thanks for watch my videos, kindly kindly, kindly, आप पटापट मेरे को subscribe कर दो, यह हमारा YouTube है, Eminent Educator, और यह हमारा क्या है, Telegram है, Eminent Educator, आप मुझे subscribe करो, for PDF, आपको Telegram को subscribe करना चाहिए, If you want a PDF, तो आपको subscribe करना होगा, dear, कल से, means, 1st, 1st of March 2021 से, We will start what? We will start the my to my, my to my current affairs, क्योंकि आने वाले आपके JPC में, whatever जितने भी इंजामेशन होगे, वो आप mostly 6 months के current affairs किया जारे, dear, तो मैं इसकी शुरुआत जून से करने वाला हूँ, जून, ओके, जून नहीं होगे, dear, मैं इसकी शुरुआत से करने वाला हूँ, सेप्टमबर 2-0-2-1, तो सेप्टमबर 2-0-2-0 से इस कोशन के शुरुआत होगे, और आपको मैं 2-0-2-1 तक मैं आपको ले जाओगा, ताकि आपके JPC, और जितने भी Serious 2, Serious 2 के पेपर होने वाले हैं, उन सब्सक्राइब में ये काफी मदद करेगा, तो कल से शेशन शुरुआत होजाएगी, तो आपको 2 करेंट अफेर्स मिलेगे, 9.30 में आपको डेली करेंट अफेर्स मिलेगा, याद अटर ये है, माई टाइम क्या है, 9.30, आपको दोनों मिलेगे, आज की लो करेंट अफेर्स वो भी मिलेगे, साथ में, यू कन से, सेंटमर तो माई 2021 तक के आपको बैल पाएगे, तो फटापट, आप लाइक रेलेगे, ताकि दोन्त मिसे सिनलेशन, थैंक यू, थैंक यू, वी बिलेगे तोमरो अट 9.30 पेम, थैंक यू, थैंक यू.